नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूपीएससी अड्डा टू फोर सेवन पे। सो बेसिकली एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी Report पब्लिश हुई है, इसका नाम है डेली पॉलिटिका। इस Report में काफ़ी भयानक बात मेंशन की गई है। इस Report में कहा जा रहा है कि चीन और पाकिस्तान जो है वो मिलकर एक कोरोना से भी डेडली वायरस बना रहे हैं, जिसको एग्जैक्टली जियोपॉलिटिक्स में आप बा, बायो वेपन्स बोल सकते हैं। तो रावलपिंडी की एक सीक्रेट लैब में ये जो बायो वेपन है वो बन रहा है। बहुत ज़्यादा इस न्यूज़ को कवर किया जा रहा है recently. Despite global concern, Pakistan and China working on deadly virus. काफ़ी अजीब सी बात है कि ऐसा पाकिस्तान और चाइना मिलकर कर रहे हैं। और Report में काफ़ी बातें हैं, भयानक बातें हैं, तो इन सब चीज़ों को हम डिस्कस करते हैं इस वीडियो में। बायो वेपन दरअसल होता क्या है और एग्जैक्टली क्या हो रहा है इस न्यूज़ के अराउंड, सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। इसे प्रस्तुत करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको ज़रूर याद दिला दूं। देखिए, अड्डा टू फोर सेवन एप्लीकेशन सबसे पहले तो आप डाउनलोड कीजिए, उसके बाद इस पर बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज अवेलेबल हैं। आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, SSC, banking, railway, state PCS, UPSC. अब जैसे यूपीएससी की बात करें तो देखिए सात नवंबर से एक सुप्रीम बैच लॉन्च हुआ है सिर्फ दो दिन पहले, जिसमें आपको pre plus mains plus C SAT तीनों की तैयारी करवाई जाएगी। नौ सौ घंटे की लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस हैं और मेंटरशिप प्रोग्राम भी इसी के अंदर है। मतलब आईएएस ऑफिसर्स खुद आपको मेंटर करेंगे, मतलब आपको बताएंगे कि एग्जैक्टली आपको क्या करना चाहिए, क्या सही है क्या गलत है, मोटिवेट करेंगे आपको बार बार में। और फैकल्टी का साथ तो आपको रहेगा ही। सी सेट का बैच भी आपको इसमें मिल रहा है। तो यूपीएससी की सीरियस तैयारी के लिए आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसकी प्राइस आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये इसकी प्राइस है। बट अगर आपको ये प्राइस बहुत ज़्यादा लग रही है तो बहुत ज़्यादा आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। अच्छा, मिलेगा कैसे? तो जब आप इसको बाई करेंगे, सबसे पहले आप एप्लीकेशन से करेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, और अगर आप वेबसाइट से भी करते हैं तो आपको जो डिस्काउंट कोड है वो वाई फाइव सेवन टू लगाना है। ये वाई फाइव सेवन टू जब आप कोड लगाएंगे तो आपको सेवेंटी एट परसेंट का डिस्काउंट ईजिली मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं गोट ए कूपन कोड में आप जाएंगे और वाई फाइव सेवन टू जैसे ही आप लिखते हैं, ये जो प्राइस है ये फाइव नाइन ट्रिपल नाइन थी, अब इसमें डिस्काउंट मिल चुका है और ये एग्जैक्टली हो चुकी है थर्टीन सेवन डबल नाइन। सो सिर्फ चौदह हज़ार से भी कम कीमत के ऊपर आपको ये कोर्स मिल जाएगा, सुप्रीम बैच। इसमें देखिए e books, e notes, P D F, weekly test, test series सब कुछ अवेलेबल है। और कई बार ये आपको डबल वैलिडिटी में भी मिल सकता है, मतलब चौबीस महीने के लिए आपको ये मिल सकता है। तो एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो सीरियस होकर यदि आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप इस कोर्स को एनरोल कर सकते हैं। और इसी तरह से स्टेट पीसीएस के, एसएससी के, बैंकिंग के, रेलवेज़ के बहुत अच्छे अच्छे कोर्स अवेलेबल हैं एप्लीकेशन के ऊपर, वेबसाइट पे, तो आप उनको भी एनरोल कर सकते हैं और सीरियस होकर अपनी तैयारी जो है आगे बढ़ा सकते हैं। हाँ, डिस्काउंट कोड जो है वो वाई फाइव सेवन टू है जिसका आपको यूज़ करना है।
ये यूज़ आप करेंगे तो ही आपको डिस्काउंट मिलेगा। तो रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन और पाकिस्तान जो है वो मिलकर रावलपिंडी की एक रिसर्च लैब में कोरोना से भी घातक जो वायरस है वो तैयार कर रहे हैं। और corona virus 2019 में चीन के वुहान से पूरी दुनिया में फैला था, जिसका विकराल रूप हमने देखा है। बहुत ज़्यादा मौतें भी हुई हैं, कई लोगों को यहाँ पर परेशानियों का सामना करना पड़ा है और ग्लोबली दो साल तक अफरा तफरी जो है वो मची हुई थी। अब काफ़ी अजीब बात यह भी है कि पाकिस्तान में ऐसा हो रहा है। एग्जैक्टली चाइना में तो ऐसा होता रहता है, चाइना में बहुत से बायो वेपन्स बनते रहते हैं, बहुत सी वायरोलॉजी के अंदर सेंटर में, लेकिन अब पाकिस्तान की जो रावलपिंडी का एक जो शोध केंद्र है वहाँ पर ये जैविक हथियार बनाने के जो काम है वो चल रहा है, एक ऐसा Report में मेंशन किया गया है। और देखिए इससे पहले अगर हम बात करते हैं तो 15 अप्रैल की न्यूज़ है एग्जैक्टली, मतलब अप्रैल में भी एक बात हमारे सामने आई थी कि चाइना और पाकिस्तान जो है वो मिलकर एक नया फेटल बायो वेपन बना सकते हैं, बना रहे हैं। कई रिपोर्ट्स में ये बात जो है वो मेंशन करी गई थी। तो कई बार पहले भी ऐसा किया जा चुका है या फिर ऐसी खबरें हमारे सामने आ चुकी हैं। अच्छा, एग्जैक्टली जो बायोलॉजिकल वेपन होता है वो होता क्या है, सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है। तो इसको हम डब्ल्यू एच ओ के अनुसार पढ़ते हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार। देखिए जब बैक्टीरिया, वायरस या फिर फंगस जैसे जो संक्रामक एजेंट होते हैं वो जानबूझकर मनुष्य को संक्रमित करने के लिए इनका जब उपयोग किया जाता है या फिर एक कोई वेपन बनाया जाता है, वायरस बनाया जाता है, इन सबको मिलाकर, तो उसे हम जैविक हथियार या फिर बायो वेपन बोलते हैं। इनके प्रयोग से ही मनुष्य का नुकसान होता है। हालांकि इनसे, इनमें से अधिकांश का उपयोग वायरस द्वारा ही किया जाता है, मतलब वायरस से ही वायरस बनाया जाता है। और जैविक हथियार बहुत बड़े क्षेत्र में कम समय में तबाही मचा सकते हैं, जैसा आपने कोरोना ने, कोरोना जो है आपने एग्जाम्पल के लिए देखा था। वे लोगों में ऐसी बीमारियां पैदा कर सकते हैं कि वे या तो मरने लगते हैं या फिर अपंग हो जाते हैं या फिर मनोरोगी बन जाते हैं, मतलब अजीब सी बीमारियां हो सकती हैं। क्योंकि देखिए कोरोना की बात इसलिए की जाती है क्योंकि बहुत से जो देश हैं उनके साइंटिस्ट का ये मानना है कि Covid नाइन्टीन जो है वो भी एक चाइना का बायो वेपन ही था। हालांकि डब्ल्यू एच ओ ने इस बात को अभी तक नहीं माना है, मतलब रिसर्च इसके ऊपर चल रहा है, कई टीमें भेजी जाती है चाइना में भी, लेकिन बहुत से देशों का ये मानना है इंक्लूडिंग इंडिया कि Covid नाइन्टीन चाइना के द्वारा बनाया गया एक बायो वेपन है। ये जो बायो वेपन वारफेयर है, स्ट्रेटेजी है, उसका एक पॉइंट है चाइना के द्वारा जिसको डेवलप किया गया था। ह्यूमन से ये बाई बाई मिस्टेकली बनाया गया या फिर लीक हो गया था, क्योंकि जो लैब लीक थ्योरी है Covid नाइन्टीन के ऊपर काफ़ी प्रसिद्ध थ्योरी है, उसी के आधार पर ये बात बार बार मेंशन की जाती है कि चाइना जो है Covid नाइन्टीन को बायो वेपन की तरह इस्तेमाल करना चाहता था। लेकिन आज हालत ये है कि चाइना पर ही ये सबसे ज़्यादा भारी जो है वो पड़ चुका है। वहाँ पर आज भी Covid लॉकडाउन जारी है। ज़ीरो Covid पॉलिसी का जो भयंकर एक मंजर है वो चाइना के लोग जो है वो झेल रहे हैं। और जियोपॉलिटिक्स की जो Report है उसके अनुसार चीन के कुख्यात वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी, जहां से Covid नाइन्टीन बनाया गया था, और पाकिस्तान आर्मी के defence science and technology organisation, जिसे हम डेस्टो बोलते हैं, डी ई एस टी ओ, उसने जानलेवा वायरस बनाने के लिए बेहद एडवांस साइंटिफिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो तैयार किया है रावलपिंडी की इस लैब में। और वैसे भी ऐसा कहा जा रहा है कि चाइना और पाकिस्तान के बीच में ये जो डेडली वायरस बनाने की जो डील है वो तीन साल के लिए हुई है। इस लैब की लोकेशन को सख्ती से छिपा कर रखा गया है। कई वैश्विक Report के मुताबिक चीन पाकिस्तान में ऐसे वायरस बना रहा है जिनमें कोरोना से कहीं ज़्यादा बड़े पैमाने पर फैलने की बीमारी जो है या उन बीमारियों को फैलाने की जो एक कैपेसिटी जो है वो क्षमता है। ऐसा चीन कर रहा है स्पेसिफिकली पाकिस्तान में। अच्छा देखिए, ये इमेज में जो आपको शख्स दिख रहे हैं इनका नाम जो है वो है एंथोनी क्लैन। एंथोनी क्लैन जो है वो एक जर्नलिस्ट हैं और ऑस्ट्रेलिया के ये जर्नलिस्ट हैं। इन्होंने दो हज़ार बीस में ही इस बात को मेंशन कर दिया था कि चीन जो है पाकिस्तान का गलत तरीके से यूज़ में ले रहा है। और अगर हम बात करें तो उभरती हुई बीमारियों के ऊपर शोध के नाम से चीन जो है पाकिस्तान के अंदर कई खतरनाक जो वायरस है वो बना रहा है, क्योंकि बहुत खतरनाक एजेंडा जो है इसका, इसके पीछे चाइना का है। और इस लैब की बात दरअसल चल रही है, ये रावलपिंडी में एक लैब है और इसे B S L four lab कहा जा रहा है, मतलब बायोसेफ्टी लेवल फोर की ये लैब है। अच्छा, आगे हम समझते हैं कि ये B S L four lab क्या होती है। तो पाकिस्तान में रावलपिंडी के अंदर ये वायरस टेस्टिंग जो है वो चल रही है और आरोप लगाने वाली जो Report है उसमें कहा है कि ये जो है ये बायोसेफ्टी लेवल फोर यानी बी एस एल फोर की लैब है। ये जो लैब आप देख रहे हैं ये बी एस एल फोर की लैब है। बी एस एल फोर लैब एक तरीके से एक पैरामीटर होते हैं B S L one two three four. तो फोर का मतलब ये है जहां सबसे खतरनाक और संक्रामक वायरस का परीक्षण किया जाता है, इनको डेवलप किया जाता है, इनके ऊपर अध्ययन किया जाता है, उसे हम B S L four type lab कहते हैं। विशेषज्ञों का ये मानना है कि B S L four lab का इस्तेमाल आमतौर पर जानलेवा बीमारियों को फैलाने वाले संक्रामक और जहरीले वायरस के अध्ययन के लिए किया जाता है या फिर हम उनका यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी सेफ्टी जोन में बनी हुई जो लैब है वो होती है और ये घातक वायरस ऐसी बीमारियां फैलाते हैं जिनका ना कोई टीका बन सकता है और ना कोई इनका इलाज हो सकता है। तो इनको B S L four type lab जो है वो बोलते हैं। वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी को भी B S L four type का जो लैब है वो ही कहा जाता है। ओके, और ऐसा देखिए 2020 के अंदर भी पाकिस्तान के ऊपर ये आरोप लगे थे, सॉरी 2019 में, कि पाकिस्तान जो है ख़तरनाक जो वायरस है इनकी टेस्टिंग करता है। बाद में पाकिस्तान ने कहा कि जो पाकिस्तान है वो BTWC का पालन करता है। अच्छा, BTWC काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं BTWC दरअसल क्या है। BTWC का जो फुल फॉर्म है वो है biological and toxic weapons convention. ये हुआ था 1975 के अंदर, ये एक संधि हुई थी biological and toxin weapons convention, ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। इसका पर्पज़ ये था कि जैविक सहित सभी प्रकार के जो सामूहिक विनाश के जो हथियार हैं उनके विकास, उनके प्रोडक्शन या फिर उनके उपयोग पर रोक लगाना इसका ऑब्जेक्टिव मान सकते हैं। और इस कन्वेंशन के अंदर लगभग एक सौ चौरासी कंट्रीज शामिल हैं। तो चाइना पर भी आरोप लगाए जाते हैं कि चाइना ने इसी जो BTWC जो कन्वेंशन है इसी, इसका पालन नहीं किया है, जब Covid नाइन्टीन के जब आरोप चाइना के ऊपर लगाए जाते हैं तब। तो अब देखिए यहाँ पर डेडली टेस्टिंग जो है पाकिस्तान में हो रही है वायरस को लेकर। आगे हमें देखना होगा कि वर्ल्ड इसके ऊपर क्या रिएक्शन देता है। और Covid नाइन्टीन का आउटब्रेक जो है वो वुहान की लैब से ही हुआ था, ऐसा बहुत से देश अब मानने लगे हैं। यूएस की सीनेट Report ने भी इस चीज़ को मेंशन किया है और इसीलिए WHO के ऊपर भी यूएसए काफ़ी ज़्यादा प्रेशर बनाता है कि WHO directly ये बात कभी भी मेंशन नहीं करता कि ये जो वायरस है ये चाइना में बना हुआ है। ये सब चीज़ें हमारे सामने हैं। ये था इस वीडियो में, आपको ज़रूर कुछ नया जानने को मिला होगा। इसी तरीके के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम आगे मिलते रहेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।